अच्छा अ, ये आ गए हैं हमारे पास शाहिद और अरहाम। आप ये बताइए आप शाहिद हैं या अरहाम हैं पहले ये बताइए? बोलिए ना।
अस्सलाम वालेकुम।
जी, वालेकुम सलाम। जी, क्या कहना चाहेंगे आप?
अ, मैं ये कहना चाहूँगा, मैंने आपकी एक वीडियो देखी थी मौलाना तारिक जमील साहब के ऊपर ना, जिस पर आपने उनको एक्सपोज किया था कि उन्होंने जो है वो इस्लाम पे जो कपड़े हैं उन पे पाबंदी लगाई।
जी।
तो आपको इसमें क्या ऐसा गलत लगा?
कौन-सा वीडियो जिसपे उन्हें इस्लाम में पाबंदी लगाई? मुझे तो ऐसा कोई वीडियो याद नहीं है। मैंने तारिक जमील की टाँग उठाने पे वीडियो बनाया था, उनकी फ़िज़ीक पे बेटा बनाया था वीडियो। कपड़ों पे कौन-सा बनाया है?
नहीं, वो भी और उन्हों वो यानी कि आप बता रही थी ना कि टाइट कपड़ों पे, तो मैंने कहा मैं आपसे लाइव में जाके पूछूं कि उसमें ऐसा क्या है।
ओह! वो तारिक जमील ने थोड़ी लगाया है, वो तारिक जमील ने थोड़ी लगाया है, वो तो किसी अ, अम, स्कूल्स में लगाया है कि टाइट कपड़े पहन के नहीं जाने हैं वहाँ पर लड़कियों के लिए और ढीले-ढाले कपड़े।
हम्म।
मुझे प्रॉब्लम है, क्यों नहीं है? लड़कियाँ अपनी मर्ज़ी से कपड़े क्यों नहीं पहन सकती? जब मर्द पहन सकते हैं तो औरतें क्यों नहीं पहन सकती अपनी मर्ज़ी से कपड़े? किसी की फ्री will pay आप इस तरह से ताले लगा रहे हो, तो उसमें मुझे प्रॉब्लम है, क्यों नहीं होनी चाहिए?
नहीं, आप मुझे ये बताएं जो टाइट कपड़े हैं वो पहनना चाहिए गर्ल्स को?
हाँ, पहनना चाहिए, क्यों? क्यों नहीं पहनना चाहिए?
अगर पहनना चाहिए तो फिर इसका मतलब ये कि ना पहनो, क्योंकि सब कुछ नजर आता है, फायदा क्या पहनने का?
सब कुछ किसको नज़र आता है?
जाहिर सी बात है जब आप टाइट कपड़े पहनोगे तो आपका जिस्म वाजिया हो जाएगा, तो फिर कपड़े पहनने की जरूरत क्या है?
नहीं, कोई वाज़ेह नहीं होता है। तो अगर वाज़ेह हो भी गया तो?
तो फिर जरूरत नहीं है ना आपको फालतू का फैशन करने का।
नहीं, क्यों क्यों हो? नहीं, क्यों नहीं है हमको ज़रूरत?
आप इसके ऊपर जो आपने क्या नाम है एक बात उठाई थी कि इस तरह एक देखो, एक अगर क्या नाम है कोई चीज है तो आप उसको एक एक्सेप्ट करो, अगर नहीं करना चाहते आप कम से कम उसका मजाक तो नहीं उड़ाओ ना।
हम क्यों नहीं, हम क्यों नहीं करें?
इस चीज की इजाजत आपको कौन देता है? आप मौलाना तारिक जमील साहब की इजाजत अ, मजाक उड़ा रही हैं कि भाई वो इस तरह टांग उठाते हैं, ये बताएं कहाँ पर उन्होंने टांग उठाई?
मेरी मर्ज़ी है। मेरी देखिए जैसे आपकी मर्ज़ी है ना यहाँ आकर आप बोल रहे हैं। ओ, आपने वीडियो नहीं देखा?
मेरा हक है बोलने का, मैं बोल सकता हूँ।
तो आपका हक है बोलने का, मगर मेरा हक नहीं है बोलने का।
हाँ, मैं बिल्कुल बोल सकता हूँ, मैं सब कुछ, क्योंकि मैं अपनी जगह राइट हूँ, मैं किसी से कोई गलत।
मेरा हक एक सेकंड, एक सेकंड ज़रा मेरी बात सुनिए आप। सुनो मेरी बात, तुम्हारा हक है बस। तुम लोगों का हक क्यों है? क्योंकि तुम्हारे पास लन है, इस वजह से हक है तुम लोगों के पास। हाँ? औरत का हक नहीं है, औरत अपनी मर्ज़ी से कपड़े ना पहने, औरत अपनी मर्ज़ी से बात ना करे, औरत यहाँ पे बैठी है, बोले भी नहीं, चुप करके तुम्हारी सुनती रहे। तुम लोगों का हक है सब चीज़ों पे, क्यों? तुम लोगों के पास सुरखाब के पर हैं, क्यों? और मैं बोलूँ भी नहीं इस बात पे, यानी तुम आके बात कर लो, तुम्हारे पास हक है। अब बोलो तुम, तुम्हें मैंने हक ये अभी दिया है ना, बोलो आप बोलो। जी बोलो आप।
भाई मुझे एक बात बताओ, आपके घर में कोई फीमेल मेंबर नहीं होता क्या?
अच्छा, आपने मेरा माइक म्यूट कर दिया।
भाई हेलो।
क्योंकि आप सुन नहीं रहे थे ना, एक-एक करके बात करेंगे ना, मैं बोलूँगी फिर आप बोलिएगा, ठीक है?
अच्छा अच्छा, नहीं ठीक है, हाँ नहीं अच्छी बात है, आपने बहुत अच्छी बात बोली कि मैं सुन नहीं रहा था, आपने माइक म्यूट कर दिया, बहुत अच्छा लगा आपका ये, ठीक है, अच्छी बात है।
जी, बोलिए अब आप। अब आप अब आप अब आपका टर्न है, आप बोलिए।
वो भाई कुछ कह रहे थे, पहले मैं उनको इजाज़त देता हूँ कि वो क्या कह रहे हैं।
जी, मैं ये कह रहा हूँ कि आपकी फैमिली में फीमेल मेंबर्स तो होंगे ना?
हाँ जी, बिल्कुल है।
जी, आप उनको किस नज़रिए से देखते हैं?
अ, बहन भाई की नज़र बहन की नज़र से और माँ की नज़र से, बेटी की नज़र से।
जी, क- कपड़े पहने होते हैं?
जी, बिल्कुल होते हैं।
जी। तो मतलब आपकी नज़र कहाँ कहाँ पर रहती है उनके? जिस्म जिस्म के उन हिस्सों पर रहती है जो सेंसिटिव होते हैं? देखते हो आप उन्हें?
नहीं तो।
घूरते हो?
नहीं, नहीं।
तो फिर तो फिर जो जो बाहर लेडीज़ हैं उनको क्यों देखते हो फिर इस नज़र से? जब आप अपने घर में नहीं सकते तो?
मुझे एक बात बताओ, मेरी अगर फैमिली फैमिली मेंबर्स भी अगर मेरे टाइट कपड़े पहनेंगे ना, मेरे घर के बंदे भी, तो मैं उनको इसी तरह ही झाड़ दूँगा।
हाँ, तुम्हारी नज़र जाएगी इस पे? नहीं, नज़र जाएगी तुम्हारी?
मैं उनको इसी देखो, मैंने ऐसे तो कोई बात नहीं करी कि अ, ये आप गलत बात कर रहे हो। कि जो है क्या नाम है दूसरे मैंने दूसरे पार्ट्स की बात को कोई बात ही नहीं करी।
सर गलत बात आप कर रहे हो।
ठीक है?
नहीं तो फिर दिक्कत क्या है क टाइट कपड़े पहनना?
आपसे मैंने ऐसी कोई बात ही नहीं करी कि दूसरे ये तो आपने पूरी एक अजीब बात कर दी यार।
नहीं, अजीब बात कहाँ कर दी यार, जब तुम अपनी फैमिली जैसा तुम आप अपनी फैमिली
आपने तो कुछ आपने यानी कि जैसा आपका ज़हन है, वैसा आपने मुझे बता दिया।
अच्छा
नहीं, आपका जैसा ज़हन है, आपने अपना ज़हन मुझे बता दिया,
जैसा तुम अपनी फैमिली को जिस नज़रिए से देखते हो, उसी नज़रिए से देखो
ओके
मैंने तो ऐसा कुछ
ना सबको।
गाइस एक सेकंड, एक-एक करके बात करेंगे।
भी नहीं बोला था कि भाई आपका पार्ट्स दिख रहा है।
1 सेकंड 1 सेकंड मुझे आप एक सवाल का जवाब दें।
हाँ, हाँ, एक-एक करके चलें। चलें पहले आप उसके बताएँ।
शाहिद जी मुझे एक जवाब दीजिए।
हाँ जी, बोलो।
अच्छा, मुझे एक बात बताएँ, आपने कहा कि टाइट कपड़े पहनने से अच्छा मुझे आप ये बताएँ टाइट कपड़े पहनने से क्या प्रॉब्लम क्रिएट होगी?
अच्छा सिस्टर, मैं आपसे यहाँ पर ये कह रहा हूँ कि देखें आपने एक आवाज़ उठाई थी कि टाइट कपड़ों पे जो है वो पाबंदी लगा दी, ठीक है? तो टाइट कपड़ों का सिर्फ़ इसलिए मना किया गया था, वो इस वजह से कि ज़ाहिर-सी बात है उसमें जिस्म वाज़ेह होता है। मैंने ऐसी कोई गलत नहीं बात बोली कि कोई पार्ट्स नज़र आ रही है वो इस तरह नहीं। मैंने एक प्रॉपर जो बात थी वो आपसे शेयर की, ठीक है?
हाँ।
उस पर ये भाई मुझे बोलते हैं आप अपनी बहनों के पार्ट्स देखते हो ये ये गलत बात है।
नहीं, नहीं, चलें, चलें, उनको छोड़ें आप मेरे जवाब दें कि अगर टाइट कपड़े पहन लेंगी लड़कियाँ तो उसमें फिर क्या प्रॉब्लम होगी?
मैंने इस तरह नहीं किया था। हाँ। हुँ।
मुझे बताइए।
उसमें देखें आपने जो बोला कि उसके ऊपर पाबंदी लगा दी, वो गलत हुआ ये वो। अब आप एक बात बताएँ, अगर उस पे पाबंदी लगाई तो वो गलत था?
नहीं, मगर प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम बताएँ ना, पाबंदी उस चीज़ पे लगती है, ड्रग्स पे पाबंदी है क्योंकि वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है, मर्डर पे पाबंदी है क्योंकि आप मर्डर कर रहे हो, गलत काम है।
हुँ।
तो मुझे बताइए ना उसे पाबंदी किस लिए लगाई है?
हुँ, हुँ।
किस वजह से लगाई है?
उस ख़ैर, मैं यहाँ पर ये एक हाँ, हाँ, नहीं मुझे लगा शायद लेकिन मैं यहाँ पर ये कह रहा हूँ कि सिस्टर देखें, हर किसी के घर में माँ-बहन होती है, हर कोई चाहता है कोई मेरी माँ-बहन को ना देखे, ठीक है?
प्रॉब्लम क्या हो रही थी? जी, मैं हाँ।
और जो माँ-बहनों वाले होते हैं वो यही समझते हैं कि भई जैसे मेरी माँ-बहन है, ऐसे दूसरों की भी माँ-बहन है।
नहीं, ऐसा नहीं समझते सारे मर्द।
ठीक है? तो इस सारी चीज़ों को देखते हुए दूसरे मर्द किसी और तरह समझते होंगे वो अलग बात है।
अच्छा, अच्छा ये इ- देखिए ये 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 कपड़े यानी आप कह रहे हैं ये ठीक नहीं है, ये जो टाइट कपड़े पहने हुए हैं।
हाँ जी।
इसमें वाज़ेह हो रहे हैं इनके पार्ट्स, कौन से वा-, पार्ट्स वाज़ेह हो रहे हैं मुझे आप बताइए।
मैंने पार्ट्स की तो बात नहीं की, मैंने एक भी पार्ट्स का नाम नहीं लिया।
नहीं, मगर आप कह रहे हैं ना कि वो चीजें वाज़ेह होती हैं, आपने खुद ही तो कहा चीजें वाज़ेह होती हैं उसमें, तो फिर क्या वाज़ेह होता है?
नहीं, मैंने चीज़ों का भी नाम नहीं लिया, आपने शायद मेरी बात ही सही से नहीं सुनी।
तो फिर प्रॉब्लम क्या है इसमें?
मैंने तो सिर्फ ये बोला कि अगर आप टाइट कपड़े पहनोगे आपका जिस्म वाज़ेह होता है, बात सिर्फ जिस्म की की थी मैंने।
तो जिस्म वाज़ेह हो रहा है, वही तो मैं कह रही हूँ, मगर जिस्म का क्या ऐसा वाज़ेह हो गया जिसपे पाबंदी लगनी चाहिए, मुझे ये बताइए। ऊपर से नीचे तक उसकी स्किन तो दिख नहीं रही है।
आप एक बात बताएं, जिस्म को छुपाना फर्ज है या नहीं?
किसने कहा है? फर्ज था तो कपड़े पहन के क्यों नहीं पैदा हुए हम?
लो, हर चीज अगर दुनिया में ही दे दी जाती तो फिर इम्तिहान किस चीज का?
दुनिया में, दुनिया में तो नहीं दी ना, दुनिया में थोड़ी दी है, दुनिया ने हमको कपड़े दिए हैं।
नहीं नहीं, हर चीज अगर दुनिया में, वही तो मैं कह रहा हूँ कि हर चीज अगर आपको, यानी कि जब आप पैदा हुए उसी टाइम हर चीज आपको दे दी जाती, आपको माल दौलत सब कुछ दे दी जाती, तो फिर फायदा क्या था?
अच्छा शाहिद जी, मैं एक आपसे एक बात करती हूँ, ठीक है? एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रही हूँ, आप जवाब दे रहे हैं नॉर्थ का, मैं ईस्ट का पूछ रही हूँ, आप नॉर्थ।
जी बोलें। हम्म हम्म
आपने मुझे अभी तक ये नहीं बताया है कि टाइट कपड़े पहनने से अगर जिस्म वाज़ेह भी हो रहा है तो प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट हो रही है, प्रॉब्लम क्या है इसमें?
हम्म।
चलो वाज़ेह हो गया, अब आगे चलें, इसमें प्रॉब्लम कहाँ आ रही है?
तो आप ये बताएं, क्या जिस्म छुपाना क्या नाम है फर्ज नहीं है?
नहीं, मेरा जवाब दीजिए, आप मुझसे सवाल नहीं कीजिए, मेरे सवाल का जवाब दें आप पहले कि उसमें प्रॉब्लम क्या है।
देखें, जब एक खातून अपने आप को संभालती है ना, तो वो अपने साथ चार मर्दों को संभालती है, ठीक है?
हम्म,
अगर एक खातून अपने आप को खोलती है तो वो अपने साथ चार मर्दों को खोल देती है।
ये कौन कहता है?
ये बात आपने कहीं भी नहीं सुनी?
कौन कहता है ये? नहीं, मैंने तो नहीं सुनी। किसने कही ये बात? किसी मौलवी ने कही होगी।
फिर आप एक काम कहें कि आप जो है ना पहले अच्छी तरीके से इस चैप्टर को रीड कर लें, आपको थोड़ा सा वर्क की ज़रूरत है।
कौन से चैप्टर को?
ये जो अभी आपने एक आवाज़ उठाई थी ना कि जो कपड़े हुए हैं वो टाइट पहनने पे जो पाबंदी लगी वो गलत है, तो आप इस चैप्टर को पहले अच्छी तरीके से रीड कर लें।
कौन से चैप्टर को? नहीं, ये चैप्टर लिखा कहाँ है? कोई बुक है जिसमें लिखा हुआ है ये?
आपने जहाँ से रीड करा है तो वहीं लिखा होगा।
नहीं, वहां नहीं लिखा हुआ। आप रेफरेंस देना, आप लेकर आए हैं इस चीज को।
कहीं ना कहीं से तो, तो कहीं ना कहीं से तो कहीं ना कहीं से तो आपके ज़हन में इस चीज़ को, असल में मैं जो मैं जो आपको बताना चाह, हाँ हाँ, चले आप बोलें।
अरे आप रेफरेंस लेकर आए हैं ना, मेरे न्यूज आई है भाई, न्यूज आई। एक सेकंड, एक सेकंड शाहिद जी, शाहिद जी अभी तक आपने मुझे प्रॉब्लम नहीं बताई है। मैं बताती हूँ, एक सेकंड शाहिद जी, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं आपको बताती हूँ। शाहिद जी कहना ये चाह रहे हैं मगर वो शर्मा रहे हैं। वो कहना ये चाह रहे हैं क्योंकि अगर औरत का जिस्म थोड़ा सा वाज़ेह हो जाएगा तो प्रॉब्लम क्रिएट होती है, हमारे मर्द जो है ना वो अपना डिंग डोंग कंट्रोल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी औरत का जिस्म जो है वाज़ेह हो जाए, जो कि पूरा हब्श कपड़ों में ढका हुआ है, क्योंकि हमारे मर्द हजरात ऐसे जानवर लोग हैं जिन पे अपना कोई काबू नहीं है, तो वो उस पे भी लिपक जाएंगे, उसको भी गंदी नजर से देखेंगे। तो मैं फिर आपसे ये पूछती हूँ शाहिद जी, मुझे ये बताएं कि यहाँ पे काफिर लोग नंगी नंगी लड़कियों पे क्यों नहीं चढ़ जाते बीचेस पे?
जी बताइए, आपको शर्म आ रही थी प्रॉब्लम बताते हुए, आप म्यूट पे हैं शायद जी, म्यूट अपना हटा दीजिए। जी।
हाँ जी, आपने वो बात कर दी जो मैं कहना चाह रहा था और आपने बिल्कुल खुले अल्फ़ाज़ों में असल में मुझे जो है ना इस चीज़ को सिर्फ़ बयान करते हुए भी शर्म आ रही थी क्योंकि एक जो है वो ख़वातीन के बारे में मैं ऐसा बोल रहा था तो इसलिए मुझे जो है वो अजीब-सा लग रहा था बोलना। तो हकीकत यही है कि आजकल का जो माशरा है ना, हम किसी को समझा तो सकते नहीं हैं, लेकिन हम खुद को सँभाल सकते हैं।
हम्म। जी।
अगर हम खुद एक को सँभाल लिया ना मतलब हमने पूरी दुनिया को सँभाल लिया।
हम्म।
एक बात मैं आपसे यहाँ पर ये कहता हूँ कि अगर आज सुने मेरी बात छोटी-सी, मैं अगर रोड पे सोना रख के चला जाऊँ और 10 मिनट बाद आके शोर मचाऊँ कि मेरा सोना चोरी हो गया चोरी हो गया।
तो मगर शाहिद जी मैं मुझे हम्म हम्म जी।
लोग मुझे गलत बोलेंगे कि तुम बेवकूफ़ थे, तुमने अपने सोने को अपने घर के अंदर क्यों नहीं रखा, तुमने रोड पे रख दिया। तो वो लोग गलत होंगे या मैं गलत होऊँगा?
हम्म।
अगर सिर्फ़ मैं अकेला अक्लमंद बन जाऊँ ना हाँ, लेकिन सुने तो बस वही बात कह रहा हूँ।
ऑफ कोर्स आप गलत होंगे, मगर मगर हम यहाँ सोने की बात नहीं कर रहे हैं। एक चीज देखें ना शाहिद जी, मगर आप
अगर मैं अकेला अक्लमंद बन जाऊँ ना
आप जब तक औरत को एक इंसान की तरह नहीं सोचोगे ना, आप लोग क्या करते हो, गोश्त का लोथड़ा खुला पड़ा होगा तो कुत्ते तो आएंगे ही, कैंडी खुली पड़ी होगी तो मक्खी तो आएगी।
हुँ। हुँ, हुँ। बस यही तो बात है सिस्टर, यही तो बात है।
औरत औरत चीज नहीं है, औरत एक इंसान है, औरत एक इंसान है, औरत नंगी भी खड़ी हो नहीं, औरत एक इंसान है, माँ बाद में है, बेटी बाद में है, औरत एक इंसान पहले है और ये हक उसको खुदा ने दिया है।
देखिए, औरत ना एक माँ है, एक बेटी है, एक बहन है। हाँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल।
ये जो भी है, खुदा हो भगवान हो, एक इंसान है, तो वो हक जो उसको खुदा ने दिया है, आप एक इंसान होकर उससे वो हक क्यों ले रहे हो?
बिल्कुल, आपकी बात राइट है। हुँ, हुँ।
आपको सब कुछ चाहिए। आप सुने मेरी बात, एक इंसान को सांस लेने का हक है ना, सांस ले सकते हैं ना आप अपनी मर्जी से कि नहीं ले सकते हो ना, ठीक है ना, खाने पीने का हक है, हाँ तो होना चाहिए ना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। बिल्कुल, अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं। हुँ, हुँ।
मगर एक औरत की लाइफ में सारी डिसीजंस पहले उसके बाप लेगा, माँ लेगी, माँ भी दबी हुई होती है, फिर उसका भाई होगा तो भाई लेगा, फिर उसके बाद उसका हस्बैंड लेगा और फिर वो मर जाती है। तो उस औरत की मर्जी, खुद की मर्जी कब होगी? और अगर आप कह रहे हो कि ये चीज इस वजह से हो रही है, तो मुझे ये बताएं कि वेस्टर्न कंट्रीज में जहां पे लड़कियां आधी नंगी घूमती हैं, वहां क्यों नहीं प्रॉब्लम हो रही है, सिर्फ Pakistan में क्यों हो रही है? मतलब प्रॉब्लम औरतों में नहीं है, प्रॉब्लम है आपके मर्दों में। आपके जो मर्द है ना सोसाइटी के, उनको प्रॉब्लम है। तो सोल्यूशन आपको उनके लिए ढूंढनी चाहिए। मेरे ख्याल से सोल्यूशन ये होनी चाहिए कि मर्दों को घर में बंद कर देना चाहिए और मर्दों को पाबंदी लगानी चाहिए कि आप बाहर नहीं निकल सकते हो, क्योंकि आप बाहर निकलोगे अगर थोड़ी सी भी स्किन दिख जाएगी तो आप काबू नहीं रख सकते अपने आप पे। औरतों को बाहर निकलने दो। औरतें थोड़ी कर रही हैं किसी के साथ जिनसी ज्यादती, औरतें थोड़ी हाथ लगा रही हैं किसी को, औरतें थोड़ी कर रही हैं प्रॉब्लम क्रिएट।
प्रॉब्लम क्रिएट मर्द कर रहे हैं।
औरतें करती नहीं है लेकिन औरतें अपनी तरफ माइल करती हैं।
नहीं। नहीं, कोई नहीं मायल करती। वो आपकी देखिए, सुनिए आप, नहीं नहीं, वो आपकी आपकी गलत फहमी है।
माइल करती हैं। ये जो देखें, ये जो टाइट कपड़ों की बात हुई ना, जब ज़ाहिर-सी बात है एक औरत एक औरत टाइट कपड़े देखें हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है, मैं माइक ऑफ करता हूँ।
देखिए शाहिद जी सुने मेरी बात एक सेकंड, उसके बाद आप बोल लेना, मैं आपको बोलने दूंगी। मुझे एक पॉइंट फिर उसके बाद, ठीक है। गलत फहमी है आपकी कि औरत आपको अपने पास लुभाने की कोशिश कर रही है। नहीं, हम अपने लिए ड्रेसिंग कर रहे होते हैं। हम अपने ये खुश फहमी पाली हुई आप लोगों ने। अगर किसी को थोड़ा सा स्माइल करके हाय बोल दो तो वो खुश फहमी में आ जाता है मर्द कि हाय ये मुझे बुलाना चाहती। यहाँ पे इतने सारे लोग आके समझते हैं कि मैं ये छोटे कपड़े इनके लिए पहन के बैठी होती हूँ, मैं स्लीवलेस इनके लिए पहन के बैठी होती हूँ। नहीं, मैं स्लीवलेस इस वजह से पहनती हूँ कि मेरे बगलों में पसीना बहुत आता है and I don't like that. मैं सर्दियों में भी जो है ना स्लीवलेस पहन के बैठती हूँ। हम अपने कंफर्ट के लिए पहन रहे होते हैं। हमारा जिस दिन उस दिन क्या दिल कर रहा होता है, मूड कर रहा होता है, हम उसके हिसाब से पहनते हैं। हम अपने फैशन के हिसाब से पहनते हैं। ये खुशफहमियां आप लोगों ने पाली हुई हैं कि ये हमें लुभाने के लिए कर रही हैं। नो, जब किसी को लुभाना होगा ना तो वो डिफरेंट ही करती है। मैं डेट पे जाती हूँ ना तो मैं डिफरेंट ड्रेस करने करके जाती हूँ कि मुझे किस वक्त किसको लुभाना है। This is your misunderstanding. ये आप लोगों को दिमाग से निकालना पड़ेगी ये चीज कि लड़की हमको लुभा रही है। नो, लड़की को जब तक लड़की आपके आगे आके नहीं कहेगी ना कि चलो मेरे साथ कमरे में, तब तक वो लड़की आपके कुछ नहीं है, कोई लाइन नहीं मार रही। ये हमारी जो सोसाइटी है उसको समझना पड़ेगा। जी बोलिए आगे।
तो देखें बातें आपकी माशाअल्लाह बहुत प्यारी हैं। ठीक है, मैं इससे एग्री करता हूँ। लेकिन जो हमारा माशरा है ना, वो आपको पता है किस तरह का है।
हम्म। हम्म।
आपने अभी जो बात बोली ना वो बहुत प्यारी बात बोली, क्या? कि मैं अभी जिस ड्रेस में बैठी हूँ, मैं पब्लिक को दिखाने के लिए नहीं बैठी।
हम्म।
लेकिन पब्लिक इस चीज़ के लिए आती है।
ठीक है, आती होगी।
हम किस-किस को समझा सकते हैं, ठीक है?
पब्लिक कौन सी आती है पब्लिक?
कहने का मतलब ये था।
हाँ, मगर देखिए, हाँ, मगर शाहिद जी क्यों है ये?
ठीक है?
मगर आपको ये भी सुने ना।
बस मैंने आपको वो, वो बस यही चीज़ तो है सिस्टर।
हाँ, नहीं आ रही है, मगर क्यों आ रही है?
अब एक चीज़ है मुझे सिर्फ ये बताते हुए देखें सब मर्द एक जैसे नहीं होते।
देखिए देखिए मर्द औरत की ओर तरफ हाँ।
आपने बोला ना कि मर्द गलत है। अच्छा सुनिए मेरी बात, मैंने आपको बोलने दिया, अब मेरी सुनिए। आपने मुझे बोला कि सब मर्द एक जैसे होते हैं, तो आपने मुझे देखा कि जो चीज़ आपने बयान कर दी वो मुझे बताते हुए इतनी शर्म आ रही थी कि मैं उसको बयान नहीं कर सकता था। ठीक है?
हम्म।
तो मैंने आपसे एक बात बोली कि अगर मैं रोड के ऊपर सोना रखूंगा तो बेवकूफ़ मैं होऊंगा।
हम्म।
तो इसी तरह देखें, औरत को इसीलिए कहा जाता है कि देखो अगर अ, जो है ना क्या नाम है गलत वहीं से स्टार्ट होता है। वो क्यों? क्योंकि अगर आप सिर्फ अपने आप को एक को सुधार लोगे ना सब सुधर जाएंगे, पूरी दुनिया सुधर जाएगी। अगर मैं गलत हूँ ना तो सब गलत है, अगर मैं सही हो जाऊंगा ना तो सब सही हो जाएंगे। ये हकीकत है।
चलो ठीक है, मान लिया। चलिए मैंने मान ली ये बात आपकी, ठीक है ना?
ठीक है?
अच्छा आप सुने मेरी बात। चलो लड़कियों पे कपड़े आप कह रहे हैं कपड़े प्रॉब्लम है, इस वजह से वो मर्दों को लुभाती है, इस वजह से शायद जिनसी ज्यादती वगैरह होती है, मान ली मैंने ये बात। जो घर में है लड़कियां, अभी जितनी जिनसी ज्यादती वगैरह के केसेस आते हैं, मेजोरिटी ऑफ देम उसमें ये होता है कि बाप जो है बेटी के साथ जिनसी ज्यादती कर रहा है, भाई बहन के साथ कर रहा है, ऐसे केसेस आए हैं बहुत सारे। तो उनके ऊपर आप क्या कहेंगे? वो तो शलवार कमीजों में, या वो छोड़ें, अभी इतने सारे, अभी एक और वीडियो आया था जिसमें बंदी ऊपर से नीचे तक बुर्का पहनी हुई थी, तो उसके भी पीछे से हाथ लगा के चले गए।
या फिर जो कब्र में औरत थी उसने तो पूरा कफन पहना हुआ था, उसने कौन से टाइट कपड़े पहने थे? या जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, जो लड़के होते हैं छोटे, उन्होंने कौन से टाइट कपड़े पहने होते हैं? तो ये आपको ये बात समझनी पड़ेगी और ये बात समझ आने के लिए ही मैं यहाँ बैठी हूँ और मैं चाहती हूँ कि हमारा माशरा बदले। हमारे माशरे में मिसोजिनी बहुत है, हर चीज हमारे माशरे में मर्दों के दिमाग में बचपन से ये चीज डाल देती है कि हर चीज जो है औरत की गलती है, हर चीज औरत की गलती है। आप बहुत शर्म वाले, हाँ मुझे समझ में आ रही है, मगर क्यों है ये शर्म वाली चीज आपके अंदर डाली गई है बचपन से? किस लिए? क्योंकि हाय शर्म की चीज है, शर्म की चीज है। सेक्स क्या शर्म की चीज है, मुझे आप बात बताइए। एक मर्द और एक औरत ही अट्रैक्ट हुए थे ना, जब आपके माँ बाप ने करा था तो आप पैदा हुए। जो एक ऐसी चीज जिससे आपकी रिप्रोडक्शन और आपकी सोसाइटी, आपका ये जो इतने बिलियंस ऑफ ईयर से लोग चलते आ रहे हैं, वो सेक्स की वजह से ही आ रहे हैं। और ये जहालत जब तक खत्म नहीं होगी सेक्स के ऊपर, जब तक आप इसको नॉर्मलाइज और इस पे बातें नहीं करोगे, मैं ये नहीं कह रही कि जाके कुत्ते बिल्ले हर किसी के साथ सेक्स करना शुरू हो जाओ, नो, मगर कर तो अभी भी रहे हैं लोग, सेक्स अभी भी कर रहे हैं Pakistan में, ओके, और विदाउट मैरिज भी कर रहे हैं, निकाह के बगैर भी कर रहे हैं, सब हो सब कुछ रहा है। मगर अगर आप उस पर थोड़ी एजुकेट कर दो लोगों को कि भैया आप कॉन्डम यूज कर लो तो आपको जो है बीमारियां नहीं पैदा होंगी और आपकी जो है अनवांटेड प्रेगनेंसीज नहीं होंगी, ऐसी चीजें नहीं होंगी, अबॉर्शंस नहीं करवाने पड़ेंगे लीगल जाके लोगों को, तो उससे थोड़ा सा जो है माशरे में डिफरेंस आएगा। फॉर एग्जाम्पल बच्चों को, जैसे आप हैं जब छोटे होते और आपको अगर ये सिखाया जाता कि भाई आपके कोई प्राइवेट पार्ट्स को टच ना करे, क्योंकि आजकल तो लड़कों को भी सिखाने की जरूरत है, क्योंकि हमारे मदरसों में लड़कों पे जुल्म हो रहा है, लड़कियों के साथ तो हो ही रहा था। ये चीज सिखानी बहुत जरूरी है बच्चों को। जिस बच्चे को ये पता ही नहीं होगा, छोटे बच्चे को, कि भाई अगर मेरे यहाँ नीचे प्राइवेट्स में कोई बंदा हाथ लगा रहा है वो गलत है या सही है, तो वो अपने पेरेंट्स को कैसे बताएगा, बताएगा कि नहीं बताएगा, राइट? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीजों पे बात करना।
हम्म।
शर्म के नाम पर आप लोग पता है कितने बच्चों की जिंदगियां तबाह कर रहे हो इस तरीके से। तो पहले आप मेरे इस चीज का जवाब दें कि कपड़ों का आपने कहा तो वो जो कब्र में लड़की है या जो घर में लड़की है पूरे दुपट्टे के साथ, पर्दे के साथ, उस पे क्यों हाथ उठाते हैं फिर लोग?
आपकी बातें काफ़ी हद तक सच हैं, यानी कि मेरा माइंड आपके पास आने से पहले कुछ और था। आपको मैंने थोड़ा सा उकसाया, थोड़ा सा क्या नाम है, थोड़ी बातें करी, तो जो आपसे नॉलेज मेंबर्स को मिली ना, सल्यूट करता हूँ मैं आपको, ज़बरदस्त नॉलेज आपकी।
जी thank you.
पता है क्यों?
चले जी।
बचपन से अभी तक यही सुनते हुए आया कि औरत गलत है, लेकिन जो आपने एक नॉलेज दे दी ना, सिर्फ पाँच मिनट की बात हुई है हमारी ना, उस पाँच मिनट में आपने बता दिया कि देखो ताली एक हाथ से नहीं बजती, दोनों हाथ से बजती है। तो नीचे काफ़ी सारे मेंबर भी ये बात सुन रहे होंगे। तो आपने एक बहुत अच्छी बात बोल दी। असल में मैंने आपकी वो टाइट वाली वीडियो देखी थी, तब से मेरा ज़हन जो है वो बहुत ही अजीब सा हो रहा था। मैंने कहा यार ये क्या हो रहा है, मैं बात करूंगा इस बारे में आपसे, काफ़ी दफ़ा लाइफ में भी आया।
लेकिन अभी आपने जो थोड़ी-सी मुझे मेरा आईना दिखाया मर्दों को, और जितने भी ये मर्द सुन रहे हैं वो भी अपना आईना देख लें, शक्ल देख लें शीशे में। बहुत प्यारी बात की है कि जो औरत घर में होती है बाप बेटी के साथ, ये वो जिस तरह भी है, खैर मैं ज़्यादा बोलूँगा नहीं इस बारे में। वो पॉइंट आपका बहुत अच्छा लगा मुझे। और सिस्टर मैं आपके लिए काफ़ी गलत सोच रहा था उस टाइम से, जब से मैंने आपकी वीडियो देखी थी मुझे बहुत गलत लग रहा था, लेकिन आपके पास आके मेरी ये सारी गलत फहमियाँ दूर हो गई और मैं आपको थैंक यू कहना चाहता हूँ।
चलें, थैंक यू शाहिद जी, मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैंने चलो एक बंदे का तो दिमाग थोड़ा टर्न किया।
और माजरत, मैं माजरत आपके साथ कहूँगा कि अगर कोई बात बुरी लगी हो तो मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, माफ़ी मांग के यहाँ से जाना चाहता हूँ, ठीक है।
चलें। नहीं, कोई बात नहीं। चलें, thank you so much Shahid ji, take care. और अब आप ये जाके मैसेज आगे भी लोगों को प्लीज़ फैलाइएगा। हम चाहते हैं कि ये हमारा जो है आगे चीज़ें फैलें।